कि आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बेहूदगी बात कर रहा है अर्णब गोस्वामी। ये कह रहा है कि संतों की हत्या पर सोनिया गांधी चुप हैं, इसका मतलब है कि सोनिया गांधी खुश हो रही हैं। मैं इस दल्ले से पूछना चाहता हूं, इस भड़वागिरी करने वाले पत्रकार से पूछना चाहता हूं कि जब चिन्मयानंद चिन्मयानंद जिसके ये जो है जाके सिरहाने पर माथा टेकने का काम करता है, जब वह उस अबला अबोध बालिका से, उस नाबालिग बालिका से जब अपने पिछवाड़े में तेल लगवा रहा था, जब अपने पिछवाड़े में तेल लगवा रहा था और उसका जब शारीरिक शोषण कर रहा था, तो अर्णब गोस्वामी क्या उस खबर को अपने टीवी चैनल पे दिखाया? अपने उस खबर को टीवी चैनल पे दिखाने का काम नहीं किया। सबसे बड़ा भड़वा और सबसे बड़ा दलाल यह अर्णब गोस्वामी है। इसका मतलब यह है कि यह बलात्कारियों के बलात्कार से अर्णब गोस्वामी खुश हो रहा था। यही जब जो है पुष्पेंद्र यादव की हत्या जब झांसी में हुई थी, जिस तरीके से दरोगा ने सटा करके उसको गोली मारा था, उसका परिवार जो है बिलख रहा था और उसकी नवविवाहिता की हालत आप लोगों ने देखी होगी कि महज तीन महीने पहले उसकी शादी हुई थी। जिस तरीके से वो रो रही थी, बिलख रही थी, उसके आंसुओं का सैलाब दे करके पत्थर भी पिघल जा रहा था और हम लोग जो है जाकर के जेल में बंद थे उसको न्याय दिलाने के लिए। उस समय यह अर्णब गोस्वामी कौन सी चाटुकारिता कर रहा था, यह अर्णब गोस्वामी कौन सी बिल में छुपा हुआ था, यह खबर दिखाने का काम नहीं कर रहा था। यही आप लोगों ने देखा होगा कि बाथरूम के अंदर जिस तरीके से डब साबुन लगा करके अप्राकृतिक कर्म किए जा रहे थे, तब अर्णब गोस्वामी कहां छिपा हुआ था, तब यह अर्णब गोस्वामी जैसे लोग खबर नहीं दिखा रहे थे। यह जब जो है बदायूं के अंदर जब हत्याएं हो रही थी, बदायूं के अंदर बृजलाल मौर्य की जब हत्या हुई थी, तो उस समय अर्णब गोस्वामी की जो है खबर नहीं दिखा रहा था, यह खुश हो रहा था। जब जो है संजय संजय निषाद की हत्या बांदा में हुई थी, कुछ सामंतियों ने उसके पैर को पकड़ के फाड़ दिया था, उस समय अर्णब गोस्वामी चुप था। जब अनामिका यादव जैसी हत्याएं जब हुई थी, तब अर्णब गोस्वामी चुप था। जब ये भाजपा के सेंगर जैसे लोग, जब सेंगर जैसे लोग अबोध बालिकाओं का बलात्कार कर रहे थे, उनके ऊपर ट्रक चढ़वा रहे थे, तो उस समय अर्णब गोस्वामी कौन सी बिल में छुपा हुआ था? ये चाटुकार चापलूस लोग हैं, ये देश की मटिया मेट करने पे लगे हैं। आज मैं उस अर्णब गोस्वामी से ये पूछना चाहता हूं कि इसी लॉकडाउन के अंदर, इसी लॉकडाउन के अंदर जब मजदूर दिल्ली से पैदल चल रहे थे, बिहार जा रहे थे, तो अर्णब गोस्वामी कौन सी बिल में छुपा हुआ था? क्या इसने दिखाने का काम किया कि देश की जनता पैदल जा रही है और देश के अरबपतियों को हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज में बैठा करके भारत के अंदर लैंडिंग कराया जा रहा है। यह अर्णब गोस्वामी तब खुश हो रहा था जब पैदल और भूखे चल के मजदूर मर रहे थे। जब मध्य प्रदेश की एक छोटी सी बच्ची आंध्रा से पैदल चल करके मध्य प्रदेश पहुंचने से जब वो मर गई, मौत का शिकार हो गई, तो यह अर्णब गोस्वामी की खबर नहीं बनी, वह यह दिखाने का काम नहीं किया। यह धूर्त है अर्णब गोस्वामी जैसे चाटुकार, इनकी जगह जेल होनी चाहिए, इनको जेलों में होना चाहिए और या तो भारतीय जनता पार्टी के सत्ता में बैठना चाहिए और या तो किसी जो है उन्मादी संगठन में जाकर के वहां इसको भड़वागिरी करना चाहिए। ये लोग जो है मीडिया के नाम पे कलंक हैं, यह मीडिया के स्तर को गिराने का काम कर रहे हैं और हमारे लोकतंत्र की हत्या करने का काम कर रहे हैं। ये है अर्णब गोस्वामी जैसे लोग। जब इस देश के अंदर किसी दलितों की हत्या होती है, माइनॉरिटी की हत्या होती है, ओबीसी की हत्या होती है, तो ये लोग चुप बैठते हैं और चुप रहते हैं। और जब किसी जो है पूंजीपतियों की और अरबपतियों की जब जो है हत्या होती है या कुछ होता है, तो ये पूरे आसमान को सर पे उठाने का काम करते हैं और आसमान को सर पे उठाते हैं। और यही जो बड़े-बड़े नेता हैं, जो बलात्कारी हैं, जब किसी की अवैध संपत्ति को जो है हथियाते हैं तब ये चुप रहता है। अभी कासगंज के अंदर आप लोगों ने देखा होगा कि एक लंगड़ा आदमी, विकलांग आदमी जो चलने में भी सक्षम नहीं था, वो जाके देसी कट्टे से एक महिला की हत्या करता है, उस मौर्य महिला की हत्या करता है, दो दो गोलियां दाग देता है। उस समय अर्णब गोस्वामी की खबर नहीं बनती, क्योंकि वह गरीब महिला थी और गरीब महिला के साथ साथ वो बीसी महिला थी, इसलिए वह खबर नहीं बनी। अर्णब गोस्वामी, वह महिला भी जो थी वह भी हिंदू थी, वह खबर तुमने दिखाने का काम किया। तो तुम लोगों को जो है हिंदू और मुसलमान करने से इस देश में फुर्सत नहीं होती, क्योंकि तुम लोगों को अगर देखा जाए तो तुम लोग असली देशद्रोही हो, असली देशद्रोही हो। यही बेगूसराय के अंदर तुमने देखा था कि जिस तरीके से वहां एक लड़के ने ऊंची जाति के लोगों से जो है वो शायद प्रेम विवाह कर लिया था, जो कि हमारे शास्त्रों में भी लिखा है कि प्रेम विवाह होना चाहिए। प्रेम विवाह कर लिया था तो उसकी किस तरीके से निर्मम हत्या कर दी गई और उसका आवाज जब उठाया तो उस लड़के के भी हत्या कर दी गई जो एक्टिविस्ट था। तो तब तुम्हारी खबर नहीं दिखती है, तुम्हारी खबर नहीं बनती है। और जब उस दिन बिहार के अंदर कान पकड़ के जब हमारे कोरोना योद्धाओं को उठक बैठक कराई गई तो उस समय तुम्हारी खबर नहीं बनी थी, तब तुम खबर दिखाने का काम नहीं कर रहे थे। तुम चाटुकार और भड़वागिरी करने वाले लोग, तुम्हारी औकात यही है कि तुम यही चाटुकारिता करोगे, यही भड़वागिरी करते रहोगे। अभी जब दिल्ली में चुनाव हो रहा था तो तुम लोगों ने पूरी ताकत लगा दिया था वहां भारतीय जनता पार्टी को जिताने के लिए। तुम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता बन गए थे। वहीं मैं देखा था कि सुधीर चौधरी सुधीर चौधरी जब रिजल्ट आया तो वह ऐसे बिलबिलाया, ऐसे बिलबिला गया कि वह कह रहा था कि भारत की जनता को राष्ट्रवाद से कोई मतलब नहीं है, मुगलों का शासन वापस आ जाएगा, इससे कोई मतलब नहीं है। दिल्ली की जनता को यह चाहिए कि मुफ्त में कहां सेल लगी हुई है। अरे तुम मुफ्त खोर बोलते हो, देश के गरीब जनता को मुफ्त खोर बोलते हो, लेकिन तुमसे बड़ा मुफ्त खोर कौन है? तुमसे बड़ा मुफ्त खोर कौन है? जब तुम बसों में चलते हो तो मुफ्त में तुम्हें टिकट मिलता है, और जब संसद के अंदर जाके वो सांसदों वाली कैंटीन में बैठ के खाना खाते हो तो तुम मुफ्त का खाते हो, और उसके बाद खबरों के नाम पर लोगों को ब्लैकमेल करते हो, खबरों के नाम पर लोगों को ब्लैकमेल करते हो, तो तुमसे बड़ा देशद्रोही कोई नहीं है। तुम देश के गरीबों की बात नहीं करोगे। अरे तुम्हें मीडिया की अगर खबर ही बनानी है तो मीडिया की खबर बनाओ ना, देश के गरीबों की बात करो, देश के किसानों की बात करो, देश के अंदर बेरोजगारी कितना है उसकी बात करो, लेकिन तुम उसकी बात नहीं करोगे, क्योंकि आज देश का जो किसान है, देश के किसानों की हालत क्या है, तुम उस पर डिबेट नहीं करोगे। अरे संसद में जो सब बैठे हुए, जो संसद में बैठे हुए पूंजीपति हैं, अरबपति हैं, उसमें कितने परसेंट देश का किसान घुसा है, कितने परसेंट उसमें मजदूर घुसा है, तुम उसकी बात नहीं करोगे। तुम इस लॉकडाउन में ये दिखा रहे हो, तुम इस लॉकडाउन में उन गरीबों की बात करो जो कि भूख से बिलबिला रहे हैं, भूख से तड़प रहे हैं, तुम उस पर कभी बहस करने का काम नहीं करते हो। तुम केवल यही दिखाते हो तुम्हें हिंदू मुस्लिम करना है, किसी न किसी तरीके से देश के अंदर आग लगाना है। तुम वो उन्मादी तत्व हो, तुम उन्मादी तत्व हो। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूं देश के लोगों से कि आज जितने भी टीवी चैनल के लोग हैं, यही लोग आपके हक और अधिकार को मारने का काम कर रहे हैं, क्योंकि आज की जो मीडिया है यह मनु मीडिया बन चुकी है, पूरी तरीके से यह मनु मीडिया बन चुकी है। अर्णब गोस्वामी को मैं यह बताना चाहता हूं कि वहां दो संतों की ही हत्या नहीं हुई है, वहां एक ड्राइवर की भी हत्या हुई है, लेकिन उसका नाम यह गोदी मीडिया नहीं ले रही है, गोदी मीडिया दिखाने का काम नहीं कर रही है। लेकिन जिस तरीके से वहां संतों की हत्या हुई है, हम लोग उसकी घोर निंदा करते हैं, क्योंकि हमारे देश के अंदर हत्या जायज नहीं है। ये गोडसेवादियों के लिए हत्या जायज होगी, लेकिन हम जैसे उदारवादी और गांधीवादी विचारधारा के लोगों को बिल्कुल जायज नहीं है, हत्या नहीं होनी चाहिए। मैं उन हत्यारों की कड़े शब्दों में निंदा करता हूं, लेकिन उन हत्यारों को भीड़ इकट्ठा करने का जो ये बीज बोने का काम किया जाता है, ये अर्णब गोस्वामी जैसे पत्रकार ही यही लोग पैदा करते हैं।